हदें शहर से निकली तो गांव-गांव चली, कुछ यादें मेरे संग पाँव-पाँव चली। सफ़र जो धूप का हुआ तो तजुर्बा हुआ, वो ज़िंदगी ही क्या जो छाँव छाँव चली। नमस्कार दोस्तों, आज के वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं 23 नवंबर के सभी महत्वपूर्ण CURRENT AFFAIRS पे। देखिए आज टोटल 15 CURRENT AFFAIRS पे हम चर्चा करेंगे और इसके साथ में आज आपसे जो है वीडियो के लास्ट में पाँच क्वेश्चन ऑफ the day भी पूछे जाएंगे। तो इन सभी प्रश्नों का आपको जवाब देना है, तो शुरू से लास्ट तक वीडियो को ध्यान से देखते रहिए। और देखिए इस वीडियो को पूरा देखने में जो है आप इसका PDF भी डाउनलोड कर सकते हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको आज के CURRENT AFFAIRS के PDF की लिंक मिल जाएगी और नीचे मेरे facebook पेज का और teligram channel का भी लिंक मिल जाएगा, तो इन दोनों को भी आप ज्वाइन कर लीजिए। यहाँ पे भी आपको जीएस और CURRENT AFFAIRS के अपडेट मिलते रहते हैं। और देखिए अगर आप ऐसे ही वीडियोस का ऑटोमेटिक नोटिफिकेशन पाना चाहते हैं इस चैनल से, तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन पर उसका नाम मत भूलिए और वीडियो को लाइक करके इसको शेयर भी कर दीजिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के CURRENT AFFAIR सेशन को। लेकिन सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कल के CURRENT AFFAIR सेशन के दौरान पूछे गए क्वेश्चन आंसर डे की सही उत्तरों की। तो देखिए कल का जो पहला प्रश्न था क्वेश्चन नंबर का, ये था कि हाल ही में किस मंत्रालय के द्वारा लीप और अर्पित कार्यक्रम लॉन्च किया गया है। तो देखिए ये लीप और अर्पित कार्यक्रम लॉन्च किया गया है एचआरडी मंत्रालय यानी कि ह्यूमन रिसोर्स एंड डेवलपमेंट मंत्रालय यानी कि मानव संसाधन विकास मंत्रालय के द्वारा। और अगला प्रश्न था कल का हमारा कि हाल ही में रामायण सर्किट पर चलने वाली श्री रामायण एक्सप्रेस को किस स्थान से हरी झंडी दिखाकर रवाना किया गया। तो देखिए इस रेलवे स्टेशन का नाम है सफदरजंग रेलवे स्टेशन और ये आपका दिल्ली में स्थित है। और अगला प्रश्न था कि हाल ही में भारत और जापान के बीच में किस नाम से आयोजित संयुक्त सैन्य अभ्यास का समापन हुआ। तो देखिए इस सैन्य अभ्यास का नाम है धर्म गार्डियन। तो एक बार फिर से बताते हैं एक लाइन में, धर्म गार्डियन जो है ये भारत और जापान की सेनाओं के बीच का संयुक्त अभ्यास सैन्य अभ्यास है, ठीक है। और देखिए अगला प्रश्न था कि हाल ही में अमेरिका के इतिहास में पहली बार व्हाइट हाउस पर किस न्यूज़ चैनल ने मुकदमा दायर किया है। तो देखिए इस न्यूज़ चैनल का नाम है सीएनएन और इसका सीएनएन का पूरा नाम है केबल न्यूज़ नेटवर्क और ये अमेरिका का ही न्यूज़ चैनल है। और अगला प्रश्न था कि हाल ही में भारत सरकार ने नेताजी सुभाष चंद्र बोस द्वारा किस स्थान पर पहली बार तिरंगा फहराने की पचहत्तरवीं वर्षगांठ के अवसर पर पचहत्तर रुपये का सिक्का जारी करने की घोषणा की है। तो देखिए ये प्लेस आपका था पोर्ट ब्लेयर। तो ये सभी चीज़ें जो है याद रखिएगा आप। और देखिए आज के CURRENT AFFAIRS का पहला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किस देश ने उनसठवां सुब्रत कप अंतर्राष्ट्रीय फुटबॉल टूर्नामेंट जूनियर का खिताब जीता है। तो देखिए ये खिताब जीता है आपके बांग्लादेश ने। और देखिए बांग्लादेश की जो टीम है इसका नाम है क्रीड़ा शिक्षा प्रतिष्ठान और इसने अफगानिस्तान की टीम जिसका नाम है अमीनी स्कूल, तो क्रीड़ा शिक्षा प्रतिष्ठान ने अफगानिस्तान के अमीनी स्कूल को हराकर एक शून्य से जो हराकर ये उनसठवां सुब्रत कप फुटबॉल टूर्नामेंट जीता है। और देखिए खास बात मैं आपको बताने जा रहा हूँ, देखिए जो वनडे एग्जाम्स होते हैं एसएससी, बैंक, RAILWAY और खास तौर से जो आपका यूपीएससी और PCS में भी कभी कभी पूछ लिया जाता है कि कौन सा जो टूर्नामेंट है ये किस खेल से संबंधित है। तो याद रखना है कि जो आपका सुब्रत कप है ये आपका फुटबॉल टूर्नामेंट है, ठीक है। तो सुब्रत कप जो है ये आपका फुटबॉल टूर्नामेंट है, याद रखिएगा ये चीज़। और दूसरा प्रश्न है कि हाल ही में किस व्यक्ति को इंटरपोल का नया अध्यक्ष निर्वाचित किया गया है। तो देखिए इंटरपोल के नए अध्यक्ष बने आपके किम जोंग यांग। और देखिए किम जोंग यांग जो है आपके दक्षिण कोरिया से बिलोंग करते हैं, ये दक्षिण कोरिया के निवासी हैं और इन्होंने स्थान लिया इस पद पर अलेक्जेंडर प्रोकोपचुक का, ठीक है। तो अलेक्जेंडर प्रोकोपचुक का स्थान लिया है किम जोंग यांग ने इंटरपोल के नए अध्यक्ष के रूप में। तो एक लाइन में फिर से याद कर लीजिए, इंटरपोल के नए अध्यक्ष का नाम है किम जोंग यांग और ये दक्षिण कोरिया से बिलोंग करते हैं और इन्होंने स्थान लिया है अलेक्जेंडर प्रोकोपचुक का। और देखिए थोड़ा सा हम इंटरपोल के बारे में बात कर लेते हैं, क्योंकि इंटरपोल का जो मुख्यालय एग्जाम में कई बार पूछा गया है। तो देखिए इंटरपोल को जो है हम इंटरनेशनल क्रिमिनल पुलिस ऑर्गेनाइजेशन के नाम से जानते हैं। और देखिए जो आपका ये इंटरनेशनल क्रिमिनल पुलिस ऑर्गेनाइजेशन यानी कि इंटरपोल है, ये आपका एक अंतर्राष्ट्रीय ऑर्गेनाइजेशन है जो कि फैसिलिटी यानी कि सुविधा प्रदान करता है जितने भी इंटरनेशनल पुलिस हैं उनके बीच में सहयोग के लिए। और देखिए जो आपका इंटरपोल है इसका मुख्यालय है लियोन फ्रांस में और इसका जो मोटो है ये है आपका connecting police for a safe safer world, ठीक है। तो ये चीज़ याद रखिएगा। और तीसरा प्रश्न है कि हाल ही में कौन यूनिसेफ की सबसे युवा गुडविल एम्बेसडर नामित की गई हैं? तो देखिए यूनिसेफ की जो सबसे युवा गुडविल एम्बेसडर बनी है, इनका फोटो तो आप देख ही रहे हैं, इनका नाम भी जान लीजिए, इनका नाम है मिली बॉबी ब्राउन। तो एक लाइन में बता दूं आपको कि मिली बॉबी ब्राउन हाल ही में यूनिसेफ की सबसे युवा गुडविल एम्बेसडर नामित की गई हैं और इनकी उम्र वर्तमान में केवल चौदह साल है। और देखिए यूनिसेफ के बारे में जान लीजिए, देखिए यूनिसेफ का फुल फॉर्म एग्जाम में पूछा गया है। यूनिसेफ का पूरा नाम है United Nations International Children's Emergency Fund और इसका मुख्यालय है न्यूयॉर्क यूएसए में और इसकी स्थापना 11 दिसंबर 1946 को न्यूयॉर्क यूएसए में की गई थी। और चौथा प्रश्न है कि हाल ही में किस व्यक्ति ने फिजी के प्रधानमंत्री के रूप में शपथ ली है? तो देखिए फिजी के नए प्रधानमंत्री बने हैं वोरके विनी मारामा। तो नाम थोड़ा सा टेढ़ा है लेकिन फिर भी आपको याद हो जाएगा क्योंकि इनका नाम थोड़ा सा यूनिक है। तो याद रखिएगा कि फिजी के नए प्रधानमंत्री का नाम है वोरेक विनी मारामा। और देखिए ये चार साल के लिए जो है प्रधानमंत्री निर्वाचित हुए हैं, ठीक है, फिजी के। और देखिए फिजी की बात करें तो फिजी की राजधानी है सुआ और फिजी की मुद्रा है फिजियन डॉलर। और देखिए पांचवा प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किस खिलाड़ी ने हाल ही में रणजी क्रिकेट में ग्यारह हज़ार रन बनाने का रिकॉर्ड बनाया है? तो देखिए ये भारतीय खिलाड़ी आपके हैं वसीम जाफर। तो याद रखना है कि वसीम जाफर जो है ये पहले ऐसे भारतीय खिलाड़ी बन गए हैं जिन्होंने ग्यारह हज़ार रन बनाए हैं और इसी के साथ जो है ये रणजी ट्रॉफी में ग्यारह हज़ार रनों का आंकड़ा छूने वाले पहले भारतीय बल्लेबाज बन गए हैं। देखिए जो आपके ये वसीम जाफर जी हैं, इन्होंने 2008 में जो है जो टेस्ट क्रिकेट होता है इसमें पदार्पण किया था और ये उस समय जो है ओपनर थे टेस्ट क्रिकेट में भारत के। फिर बाद में इन्होंने जो है रणजी क्रिकेट में ज़्यादा इंटरेस्ट दिखाया तो इन्होंने अभी ये रिकॉर्ड भी कायम कर दिया है ग्यारह हज़ार रन बनाने का। तो एक लाइन में बता दूं कि भारतीय क्रिकेटर वसीम जाफर जो है ये रणजी क्रिकेट में ग्यारह हज़ार रन का आंकड़ा छूने वाले पहले भारतीय बल्लेबाज बन गए हैं। और छठा प्रश्न है कि हाल ही में निम्नलिखित में से किस राज्य में सातवां अंतर्राष्ट्रीय पर्यटन मार्ट आयोजित किया गया? तो देखिए सातवां पर्यट अंतर्राष्ट्रीय पर्यटन मार्ट जो है ये हाल ही में त्रिपुरा में आयोजित किया गया है और ये 22 तारीख को स्टार्ट हुआ है और ये आपका 24 नवंबर तक चलेगा, ठीक है। और देखिए इसका आयोजन जो है ये भारत सरकार के पर्यटन मंत्रालय के द्वारा त्रिपुरा की राजधानी अगरतला में किया जा रहा है, यानी कि अभी ये चल रहा है, 22 तारीख को स्टार्ट हुआ है, ये 24 को समाप्त होगा।
तो एक लाइन में याद कर लीजिए कि सातवां अंतर्राष्ट्रीय पर्यटन मार्ट त्रिपुरा की राजधानी अगरतला में जो है आयोजित किया जा रहा है और इसकी तारीख है 22 से 24 नवंबर 2018। और देखिए सातवां प्रश्न मोस्ट इंपॉर्टेंट है। सातवां प्रश्न है कि हाल ही में भारत के किस राज्य में मौजूद प्रतिबंधित आदिवासी क्षेत्र में एक अमेरिकी नागरिक के जाने पर वहां की जो जनजाति है उसने तीर से मारकर उसकी हत्या कर दी। तो देखिए ये प्रतिबंधित आदिवासी क्षेत्र आपका जो है अंडमान निकोबार राज्य में स्थित है और ये क्षेत्र आपका है सेंटिनल द्वीप। और देखिए इसके बारे में थोड़ा सा डिटेल में बता रहा हूँ क्योंकि ये काफ़ी चर्चा में न्यूज़ है और इसके बारे में कुछ भी एग्जाम में पूछा सकता है। देखिए सबसे पहले आपको बता दूं कि जो आपका अंडमान निकोबार है यहाँ पर एक द्वीप है जिसका नाम है सेंटिनल द्वीप, ठीक है। तो सेंटिनल द्वीप पर जो है आपका एक अमेरिकी टूरिस्ट है जिसका नाम है जॉन एलन चाउ। तो देखिए जो आपका सेंटिनल द्वीप है यहाँ पे कुछ जनजातियाँ रहती हैं और ये आज से नहीं रहती हैं, ये साठ हज़ार साल से जो है यहाँ पे सेंटिनल द्वीप पे रह रही हैं। तो इस सेंटिनल द्वीप पे जो जनजातियाँ रहती हैं इनको जो है अमेरिका के टूरिस्ट है जॉन एलन चाउ, तो यहाँ पे ये गया था इनको ईसाई बनाने, ठीक है, यानी कि ईसाई धर्म का प्रचार करने गया था। लेकिन यहाँ के जो आदिवासी हैं अगर इस द्वीप पे कोई भी जाता है वहाँ पे तो उसको ये अपना जो है दुश्मन समझते हैं और उसको जो है तुरंत मार देते हैं उसको। तो जब ये वहाँ पे पहुँचा तो इसने कई सारे प्रलोभन दिए, ठीक है, कि वहाँ पे मछली मारने का किट, फुटबॉल, पता नहीं क्या क्या दिए इसने। लेकिन फिर भी जो वहाँ की जनजाति हैं, आदिवासी हैं, उनको ये चीज़ नागवार गुजरी और उन्होंने जो है उसकी तीर मारकर हत्या कर दी और उसको फिर वहाँ पे जो है रेत में गाड़ दिया ज़मीन में। तो <laughs> ये विशेष फैक्ट है, इसको याद रखिएगा। अब देखिए यहाँ पे एग्जाम के लिए फैक्ट क्या निकल के आ रहा है। यहाँ पे आपको अमेरिकी टूरिस्ट का नाम जो है फैक्ट फैक्ट के लिए आ रहा है, इसका नाम है जॉन एलन चाउ, इसकी हत्या की गई है। और जो अंडमान निकोबार का द्वीप है जहाँ पर ये आदिवासी रहते हैं, इन इस द्वीप का नाम है सेंटिनल द्वीप। और देखिए ये आपके जॉन एलन चाउ जी हैं, ठीक है, जिनकी अभी हत्या की गई है, और ये आपके आदिवासी हैं जिन्होंने इनकी हत्या की है। और देखिए आठवां प्रश्न जो है ये रिपीट हो गया, कल का प्रश्न है, कल मैंने इस प्रश्न को बताया था लेकिन एक बार फिर से बताता हूँ इसको आज भी। देखिए आठवां प्रश्न है कि हाल ही में केंद्र सरकार ने विश्व बैंक के साथ नई दिल्ली में झारखंड विद्युत प्रणाली सुधार परियोजना के लिए कितने मिलियन डॉलर के ऋण समझौते पर हस्ताक्षर किया है? तो देखिए ये अमाउंट है 310 मिलियन डॉलर। और देखिए ये समझौता जो है झारखंड के लोगों को 24 घंटे विश्वसनीय, गुणवत्ता संपन्न तथा किफ़ायती बिजली उपलब्ध कराने के उद्देश्य से किया गया है। तो अमाउंट याद रखना है 310 मिलियन डॉलर के ऋण समझौते पर भारत सरकार ने हस्ताक्षर किया है झारखंड विद्युत प्रणाली सुधार परियोजना के लिए। और देखिए नौवां प्रश्न है कि हाल ही में किस आईआईटी संस्थान के अनुसंधानकर्ताओं ने दूध में मिलावट का पता लगाने के लिए स्मार्टफोन बेस्ड सिस्टम का विकास किया है? तो देखिए ये अनुसंधानकर्ता आपके हैं आईआईटी हैदराबाद के। और देखिए जो आपका आईआईटी हैदराबाद है यहाँ पर जो ये अनुसंधानकर्ताओं का दल है, इस दल का नेतृत्व किसने किया? इसका नेतृत्व किया है प्रोफेसर शिव गोविंद सिंह ने। और ये जो दूध में मिलावट का पता लगाने वाला स्मार्टफोन बेस्ड सिस्टम है, इसकी खास बात क्या है? देखिए इस प्रणाली में जो है एक ऐसे पेपर का इस्तेमाल किया जाएगा जो कि दूध में डालने पर जो है ये अम्लता के अनुसार उसका रंग बदल जाएगा पेपर का। देखिए जैसे आपने पीएच पेपर देखा होगा, पीएच पेपर का रंग बदल जाता है उसको जब हम किसी भी लिक्विड में डालते हैं उसका पीएच वैल्यू देखने के लिए, तो उसी प्रकार कुछ ये भी आपका काम करेगा। और देखिए ये जो पीएच पेपर होता है उस पर देखिए आपने देखा होगा कि उस पर पॉइंट्स लगे होते हैं वन टू three four five six seven तक, और उसके बाद माइनस में भी होते हैं सेवन तक। तो इसी प्रकार इसमें जो है आपका एल्गोरिदम भी विकसित किया है जो आपका आईआईटी हैदराबाद है, जिससे जो आपका वो पेपर होगा, ठीक है, जिस पेपर पे जो जिस पेपर जो है अम्लता का पता लगाया जाएगा तो उसको जो है स्कैन करेगा ये और उस पर जो है कागज़ के रंग परिवर्तन का सटीक अनुमान लगाएगा और इस एल्गोरिदम के द्वारा जो है पता लगा लिया जाएगा कि दूध की क्वालिटी क्या है। और देखिए एक सबसे खास बात यह है जो आपका ये स्मार्टफोन बेस्ड सिस्टम है जिसको दूध में मिलावट का पता लगाने के लिए विकसित किया गया है, ये काफ़ी सस्ता है, इसलिए इसका उपयोग जो है कहीं भी कभी भी किया जा सकता है। तो इसको विकसित किसने किया है? इसको विकसित किया है आईआईटी हैदराबाद ने। और ये जो अनुसंधानकर्ता दल था इसका नेतृत्व किसने किया? प्रोफेसर शिव गोविंद सिंह ने। तो ये दो भी दो फैक्ट भी आप याद रखिएगा। और दसवां प्रश्न है कि निम्न में से किस देश ने संयुक्त राज्य अमेरिका के बाद संयुक्त राष्ट्र प्रवासन संधि को खारिज कर दिया है? तो देखिए इस देश का नाम है ऑस्ट्रेलिया। देखिए ऑस्ट्रेलिया के जो प्रधानमंत्री इनका नाम है स्कॉट मॉरिसन और इन्होंने अपने गृह मंत्री और विदेश मंत्री के साथ हाल ही में एक मीटिंग की और उसके बाद इन्होंने एक संयुक्त बयान में कहा कि जो आपका ऑस्ट्रेलिया है, ठीक है, यहाँ पर हम जो आपके संयुक्त राष्ट्र प्रवासन संधि है इसको खारिज करते हैं ऑस्ट्रेलिया के लिए, क्योंकि ऑस्ट्रेलिया में भी हाल ही में अवैध प्रवेश के खतरे को और तस्करी व्यापार में लिप्त लोगों से निपटने में बहुत मुश्किल से सफलता हमें मिली है, तो इसको हम बेकार नहीं करना चाहते हैं। देखिए इस संयुक्त राष्ट्र प्रवासन संधि की सबसे बेकार बात क्या है? देखिए मान लीजिए आपका जो अमेरिका है ये दुनिया का सबसे शक्तिशाली है, सबको पता है और सबका सपना है, बहुत लोग चाहते हैं कि मैं अमेरिका में जाके सेटल हो जाऊँ, अमेरिका में जॉब करूँ, अमेरिका में डॉलर जाके कमाऊँ और अरबपति खरबपति मिलेनियर बिलेनियर जो भी बनूँ। तो आपका जो जितने भी शरणार्थी हैं ये अन्य देशों में जब मार खाते हैं, आतंकवादी ग्रस्त देशों से भाग कर जाते हैं अमेरिका में, तो अमेरिका में जो उनको शरण देनी पड़ती है अमेरिका को, क्योंकि ये जो आपका संयुक्त राष्ट्र प्रवासन संधि है, ठीक है, इसके अंतर्गत जो है ये नियम बना हुआ है। तो वहाँ पे बाद में अपनी नागरिकता ले लेते हैं, फिर बाद में वहाँ भी उत्पात मचाने लगते हैं। तो इसीलिए अमेरिका ने पहले कह दिया भैया देखो हम संयुक्त राष्ट्र प्रवासन संधि को जो है खारिज करते हैं, यहाँ से दफा हो जाओ तुम लोग। और उसके बाद जो आपका ऑस्ट्रेलिया, देखिए ऑस्ट्रेलिया भी बहुत अच्छी कंट्री है, तो यहाँ पे भी ये प्रॉब्लम जनरेट ना हो। अभी देखिए यहाँ पे ये प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा हो गई थी, वहाँ पे कुछ आतंकवादी गतिविधियाँ भी हुई थी और आतंकवादी हमले भी हुए थे, दो तीन साल हो गए। तो उसीलिए वो तब से जो वहाँ वहाँ पे अवैध प्रवेश को जो है रोक लिया गया था, क्योंकि वहाँ पे जितने भी अवैध लोग जो है प्रवेश कर रहे थे ऑस्ट्रेलिया में, ठीक है, उनको रोकने के लिए प्रयास चला था। तो काफ़ी वहाँ पे मशक्क़त के बाद जो है जितने भी वहाँ पे तस्करी व्यापार में लिप्त लोग हैं या फिर अवैध प्रवासी हैं उनको जो है मुश्किल से जो वहाँ पे जो है हटाया गया है। तो इसीलिए जो है ऑस्ट्रेलिया भी चाहता है कि हमारे यहाँ जो है जितने भी अवैध प्रवासी हैं ये अब ना आए, तो इसलिए इसने संयुक्त राष्ट्र प्रवासन संधि को खारिज कर दिया है। तो मैंने जो स्टोरी इसलिए बताई है क्योंकि आप जो है इस चीज़ को दिमाग में बैठा लें कि इस संधि की क्या खास बातें हैं। और देखिए ग्यारहवां प्रश्न है कि अंतर्राष्ट्रीय अंतरिक्ष केंद्र ने अंतरिक्ष में किस तिथि को अपने 20 साल पूरे किए हैं। तो देखिए ये डेट भी एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है, इसको भी आप अलग से कहीं नोट कर सकते हैं। देखिए ये डेट आपका है 20 नवंबर 2018।
देखिए गौरतलब है कि जो आपका अंतरिक्ष है, ठीक है, अंतरिक्ष को करीब से जानने और समझने के लिए 20 नवंबर उन्नीस सौ अंठानवे को अंतर्राष्ट्रीय अंतरिक्ष केंद्र को अंतरिक्ष में स्थापित किया गया था। तो इसी डेट को जो है मतलब 20 नवंबर उन्नीस सौ अंठानवे को जो है यह स्थापित किया गया था और इस साल 2018 में 20 नवंबर 2018 को टोटल 20 साल पूरे हो गए हैं इस अंतरिक्ष केंद्र की। देखिए ये जो आपका अंतरिक्ष केंद्र है ये किसी फुटबॉल के मैदान इतना बड़ा है। और देखिए इसकी सबसे खास बात है कि ये मानव के द्वारा अंतरिक्ष में भेजी गई कोई भी सबसे बड़ी चीज़ है। तो ये खास बात है इस अंतरिक्ष स्टेशन के बारे में, इसको आप याद रखिएगा। लेकिन सबसे पहले क्या याद रखना है कि 20 नवंबर उन्नीस सौ अंठानवे को जो आपका अंतर्राष्ट्रीय अंतरिक्ष केंद्र है इसको जो है अंतरिक्ष में स्थापित किया गया था और इस साल जो आपका 20 नवंबर 2018 है इसको जो है टोटल जो है 20 साल पूरे हो गए हैं इस अंतर्राष्ट्रीय अंतरिक्ष केंद्र को अंतरिक्ष में स्थापित हुए। तो ये विशेष फैक्ट इनको याद रखिएगा। और देखिए बारहवां प्रश्न है कि मानव संसाधन विकास मंत्रालय ने उच्च शिक्षण संस्थानों में नवाचार की संस्कृति को व्यवस्थित ढंग से प्रोत्साहित करने के लिए किस पहल का शुभारंभ किया है? तो देखिए इस पहल का नाम है नवोन्मेष प्रकोष्ठ, ठीक है। और देखिए अभी हाल ही में मानव संसाधन विकास मंत्रालय के द्वारा देश भर में उच्च शिक्षण संस्थानों में नवाचार की संस्कृति को व्यवस्थित ढंग से प्रोत्साहित करने के लिए जो आपका अखिल भारतीय तकनीकी शिक्षण संस्थान है, ठीक है, यानी कि ए आई सी टी ई है, यहाँ पर जो है एक नवोन्मेष प्रकोष्ठ स्थापित किया गया है और इसका अभी हाल ही में अनावरण किया है भारत के जो मानव संसाधन विकास मंत्री हैं प्रकाश जावड़ेकर जी इन्होंने। तो ये सभी विशेष फैक्ट हैं, इनको याद रखिएगा। और लेकिन सबसे पहले याद रखना है कि मानव संसाधन विकास मंत्रालय ने उच्च शिक्षा संस्थानों में नवाचार की संस्कृति को व्यवस्थित ढंग से प्रोत्साहित करने के हाल ही में नवोन्मेष प्रकोष्ठ की स्थापना की है, ठीक है। और तेरहवां प्रश्न है कि हाल ही में भारत के राष्ट्रपति किन या किस देशों की यात्रा पर थे? तो देखिए भारत के राष्ट्रपति जो है ये अभी हाल ही में दो देशों की यात्रा पर गए थे। पहला देश आपका है वियतनाम और दूसरा है ऑस्ट्रेलिया। तो देखिए इसके बारे में मैंने सोच रहा मैं सोच रहा था कि मतलब सारे डाटा एक इकट्ठे हो जाएंगे तब इकट्ठे बताऊंगा। तो आज मैं इसलिए इकट्ठे आपको सारी चीज़ें बताऊंगा कि इन देशों की यात्रा में क्या-क्या गुल खिला इन्होंने। देखिए जो आपके भारत के राष्ट्र राष्ट्रपति हैं रामनाथ कोविंद जी, ये अपनी यात्रा के पहले चरण में वियतनाम के दौरे पे गए थे। सबसे पहले तो ये याद रखना है। और यहाँ पर जो है ये वियतनाम के जो राष्ट्रपति हैं गुएन फू ट्रोंग, ठीक है, इनसे इन्होंने मुलाकात की। और यहाँ पर जो भारत के राष्ट्रपति हैं रामनाथ कोविंद, इन्होंने जो राष्ट्रपति गुएन फू टोंग है इनके साथ जो है वार्ता की। व्यापक वार्ता के बाद जो है भारत और जो आपका वियतनाम है इसके बीच में टोटल चार मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग यानी कि समझौते ज्ञापनों पर हस्ताक्षर किए गए। और ये समझौते ज्ञापन कौन-कौन से हैं बता देता हूँ आपको। देखिए पहला आपका है संचार के क्षेत्र में सहयोग पर वियतनाम के सूचना एवं संचार मंत्रालय और भारतीय संचार मंत्रालय के बीच में समझौता ज्ञापन। और दूसरा है वियतनाम के विदेश मामलों के मंत्रालय और वियतनाम में भारतीय व्यापार चैम्बर यानी कि I N C H A M के बीच में जो है सहयोग पर समझौता ज्ञापन। और देखिए तीसरा समझौता हुआ है Ho Chi Minh National Academy of Politics Hanoi Vietnam और जो आपका इंडिया का जवाहरलाल नेहरू विश्वविद्यालय नई दिल्ली है, इन दोनों के बीच में। देखिए जितने भी स्टूडेंट होंगे इन दोनों विश्वविद्यालयों के, अगर ये वियतनाम वाले भारत में आके पढ़ना चाहेंगे उनको जो है सहयोग दिया जाएगा, और जो आपके जे एन यू वाले हैं अगर यहाँ पे अगर पॉलिटिक्स वगैरह में रिसर्च करने जा रहे हैं तो वहाँ पे जो उनको सहयोग दिया जाएगा इस समझौते ज्ञापन के तहत। और चौथा आपका है भारतीय उद्योग परिसंघ और जो आपका Vietnam chamber of commerce and industry है, इनके बीच में सहयोग के लिए। तो ये चार समझौते ज्ञापनों पर हस्ताक्षर किए गए हैं भारत के राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद की यात्रा के दौरान वियतनाम और भारत के बीच में, इनको याद रखिएगा। और देखिए चौदहवां प्रश्न है कि हाल ही में राष्ट्रपति ने किस देश में अपने विदेश यात्रा के दौरान वहां पर महात्मा गांधी की कांस्य प्रतिमा का अनावरण किया है? तो देखिए इस कांस्य प्रतिमा का अनावरण किया गया हाल ही में ऑस्ट्रेलिया में। तो याद रखना है भारत के राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने अपनी विदेश यात्रा के दौरान ऑस्ट्रेलिया में हाल ही में महात्मा गांधी की कांस्य प्रतिमा का अनावरण किया है। और देखिए ये जो कांस्य प्रतिमा स्थापित की गई है ये ऑस्ट्रेलिया के शहर सिडनी में स्थापित की गई है। और देखिए एक और ख़ास बात है कि जो आपके राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद जी हैं ये ऑस्ट्रेलिया की यात्रा करने वाले पहले भारतीय राष्ट्राध्यक्ष हैं, ठीक है। तो ये खास बातें हैं, इसको याद रखें। और देखिए पंद्रहवां प्रश्न है कि हाल ही में राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद की यात्रा के दौरान भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच में कितने समझौते हुए? तो देखिए इन समझौतों की संख्या टोटल पाँच है। और देखिए भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच में जो पहला समझौता हुआ है ये हुआ दिव्यांगों को सेवाएं मुहैया करवाने के लिए और असमर्थता के क्षेत्र में सहयोग के लिए। और दूसरा आपका जो एग्रीमेंट है ये आपका है द्विपक्षीय निवेश को आगे बढ़ाने के लिए। और तीसरा आपका है वैज्ञानिक सहयोग और इनोवेशन को आगे बढ़ावा देने के लिए। और चौथा आपका है एग्रीकल्चर रिसर्च और एजुकेशन में सहयोग के लिए। और पांचवा है इंद्रप्रस्थ सूचना प्रौद्योगिकी संस्थान दिल्ली और क्वींसलैंड प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय ब्रिस्बेन के बीच में संयुक्त पीएचडी के लिए। तो ये सभी खास बातें याद रखिएगा, इन पांचों एग्रीमेंट के बारे में आपको याद रखना है। देखिए जो आपका एसएससी बैंक RAILWAY है उसमें जो है आपका जो समझौते ज्ञापनों की संख्या पूछ लेता है, लेकिन कभी-कभी अगर कोई पागल एग्जामिनर मिल गया तो कुछ ज़्यादा ही ओवर स्मार्ट बनता है और जो है इन समझौते ज्ञापनों के बारे में पूछ लेता है कि किस देश के साथ किस किस क्षेत्र में जो है समझौते हुए हैं। और जो आपके हायर एग्जाम्स हैं PCS वगैरह के यूपीएससी, एनडीए, सीडीएस, तो उसमें डिटेल में पूछता है एनालिटिकल प्रश्न, ठीक है। तो ये सभी चीज़ें जो है उनमें डाल देता है ऑप्शन के रूप में। तो ये सभी चीज़ें आप याद किया कि देखिए कंप्लीट स्टडी अगर आप करेंगे तो किसी भी एग्जाम में बैठ जाइए, SSC, bank, railway, UPSC, PCS, NDA, CDS. देखिए करंट अफेयर सभी में कॉमन होता है, उसमें जो है थोड़ा बहुत अंतर होता है, किसी में डिटेल में पूछता है, किसी में कम डिटेल में पूछता है। तो इसलिए मैं डिटेल में बताता हूँ क्योंकि जो कंप्लीट स्टडी होती है यही आपको सक्सेस दिलाती है। तो आप जो है कंप्लीट स्टडी किया कीजिए, क्योंकि इसलिए मैं आपको जो है डिटेल में बताता हूँ डेली। तो ये थे आज के करंट अफेयर। अब हम बात कर लेते हैं आज के क्वेश्चन नंबर डे की। देखिए आज के क्वेश्चन नंबर डे का पहला प्रश्न है कि हाल ही में कौन से भारतीय पहलवान पैंसठ किलोग्राम भार वर्ग में विश्व के नंबर एक खिलाड़ी बन गए हैं? तो इसका उत्तर जल्दी से बताइए। देखिए आज के जितने भी क्वेश्चन नंबर डे हैं ये आपकी ग्यारह नवंबर के करंट अफेयर से लिए गए हैं। तो अगर आपको जो है इन सभी प्रश्नों का उत्तर देने में कठिनाई हो रही है तो इसका मतलब आप जो है ये करंट अफेयर जो आपको रिवाइज करने की जरूरत है। तो आप ग्यारह नवंबर का आज जो है करंट अफेयर देख लीजिएगा।
और बाकी कल इसका उत्तर तो मैं आपको बता ही दूंगा, ठीक है। तो आप रिवीजन करने के लिए अपना जो है ग्यारह नवंबर का करंट अफेयर देख लीजिएगा। तो इसका उत्तर बताइए कि हाल ही में कौन से भारतीय पहलवान पैंसठ किलोग्राम भार वर्ग में विश्व के नंबर एक खिलाड़ी बन गए हैं। और दूसरा प्रश्न है कि भारत और सिंगापुर के बीच में सिम्बैक्स यानी कि Singapore India maritime bilateral exercise यानी कि युद्ध अभ्यास जो है ये इसका पच्चीसवां संस्करण कहाँ पे आयोजित किया गया, इसका उत्तर बताइए। देखिए एक चीज़ मैं आपको बताना चाहता हूँ, देखिए मैंने आपको जो सरप्राइज़ की बात कही थी, मैं दो वीडियो आपके लिए तैयार कर रहा हूँ। पूरे एक साल में जितने भी आपके मिलिट्री एक्सरसाइज यानी कि जितने भी सैन्य अभ्यास हुए हैं उसमें उनका डिटेल होगा, और साथ ही साथ जितने भी आपके इंडेक्स जारी हुए हैं यानी कि सूचकांक जारी हुए हैं उनके बारे में डिटेल होगा। तो इन दोनों का वीडियो मैं आपको देने वाला हूँ जल्दी ही, और उसका साथ में PDF भी आपको दे दूंगा। तो आप जैसे आपको सुविधा हो आप तैयार कर लीजिएगा उसको। और अगला प्रश्न है कि हाल ही में किसे भारतीय प्रतिस्पर्धा आयोग यानी कि कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया का नया अध्यक्ष नियुक्त किया गया है, इसका उत्तर बताइए। और अगला प्रश्न है कि हाल ही में किसे या किन्हें केंद्रीय प्रत्यक्ष कर बोर्ड का नया सदस्य नियुक्त किया गया है, इसका उत्तर बताइए। और अगला प्रश्न है कि हाल ही में किस व्यक्ति को फ्रांस के सर्वोच्च नागरिक सम्मान Chevalier de la Legion d'Honneur से सम्मानित किया गया, इसका उत्तर बताइए जल्दी से। तो इसी के साथ आज का करंट अफेयर यहीं समाप्त होता है। आप वीडियो को लाइक करें, शेयर कर दीजिएगा और कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए कि आपको वीडियो कैसा लगा। और देखिए जो लोग नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेंगे ताकि मेरे अगले वीडियो का नोटिफिकेशन उनको आसानी से मिल जाए। और देखिए अगर आप मुझे INSTAGRAM पे फॉलो करना चाहते हैं या फिर फेसबुक पे मेरे पेज को लाइक करना चाहते हैं तो नीचे दिए गए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक पे क्लिक करके जो है आप ये दोनों काम कर सकते हैं। और नीचे मेरे teligram channel का भी लिंक मिल जाएगा, तो इसको भी आप ज्वाइन कर लिए। यहाँ पे आपको जो है जीएस और करंट अफेयर के ऑटोमेटिक अपडेट मिलते रहते हैं, क्योंकि यहाँ पे मैं लिंक शेयर करता हूँ यूट्यूब का, जो मैं अपने जितने भी वीडियोज़ अपलोड करता हूँ उनका। तो ये सभी काम कर लीजिएगा। तो इसी के साथ बहुत धन्यवाद। Thank you and have a nice day.